सो गाइस, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आप कंप्यूटर या pc यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप किसी भी एप्लीकेशन को आपने डाउनलोड कर लिया है, उसको इंस्टॉल करने में problem आ रही है, कोई भी आपकी जो है एप्लीकेशन हो डाउनलोड तो आपने कर लिया है, बस आप उसको रन नहीं कर पा रहे हैं, इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं आपने जो है pc या कंप्यूटर के अंदर, तो आपको क्या सेटिंग्स करनी होंगी। दो सेटिंग्स आपको बताऊंगा, problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहले क्या सेटिंग आपको करनी होगी, सबसे पहले आप देख सकते हैं आपको आना होगा आपके सर्च बार में। यहाँ पर सर्च बार में आपको लिखना होगा ऐप। जैसे आप ऐप लिखेंगे यहाँ पर आपके सामने लिखा आएगा सेटिंग्स और नीचे लिखा है ऐप। आप यहाँ से इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के साम-, बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ही आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको system, Bluetooth device, network and internet, personalisation और नीचे ऐप्स लिखा हुआ है, ऐप्स को सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे ही आप ऐप्स को सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पर स-, आप सामने देख सकते हैं बहुत सारी सेटिंग्स हैं। Install app, advance app setting, advance app setting पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप एडवांस ऐप सेटिंग पर क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर choose where to get apps लिखा हुआ है, इसके सामने लिखा हुआ है एनीवेयर, इसको आप सिलेक्ट करिए एनीवेयर को। और यहाँ पर आप देखेंगे आपकी जो, अ, ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, तीन चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आपका या तो सेकंड वाला ऑप्शन चूज होगा anywhere but let me know if there compatible app in the Microsoft, या फिर the Microsoft, Microsoft store only. तो यहाँ पर आपको एनीवेयर सेलेक्ट कर देना है। एनीवेयर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको इसको कट कर देना है। ये काम आप कर सकते हैं। या फिर आप जो है सर्च बार आपको नहीं मिलता है तो डायरेक्टली साइड में आपको आई स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। स्टार्ट के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बार मिलता है, यहाँ पर आप लिखिएगा ऐप, यहाँ पर भी आपको सेम सेटिंग देखने को मिल जाएंगी और यहाँ पर आकर आप जो है वो सेम काम कर सकते हैं। बट इसके बाद आपको क्या करना है, सेकंड स्टेप में आपको बता रहा हूँ। सर्च बार है, सर्च बार में आप लिखिएगा रीसेट। रीसेट लिखने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलता है रीसेट दिस pc, यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर देखने को मिल जाएगी वो सेटिंग, देख सकते हैं कुछ इस तरह से रीसेट pc यहाँ पर लिखा हुआ है। आप रीसेट pc पर ओके कर दीजिए, यहाँ से अपने pc को रीसेट कर लीजिए। अगर कोई, अ, यहाँ पर कोई बग वगैरह होगा, आपका फ्र-, जो है pc रीसेट हो जाएगा, laptop रीसेट हो जाएगा, problem सॉल्व हो जाएगी, आपकी कोई भी ऐप इंस्टॉल या रन कर जाएगी। तो ये काम आपको कर लेना है। देन अगर फाइनली फिर भी problem सॉल्व नहीं होती है तो एक और काम आप कर सकते हैं, आपको अपने laptop या pc के अंदर न्यू विंडो अपलोड करनी होगी, न्यू विंडो चढ़ानी होगी। तो आप जैसे ही न्यू विंडो अपने laptop में इंस्टॉल कर लोगे तो problem सॉल्व हो जाएगी। यही सॉल्यूशन थे। अगर आपको फिर भी कोई problem आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वैसे तो ये सॉल्यूशंस करने के बाद problem सॉल्व हो जाएगी, फिर भी problem आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सॉल्यूशन लेकर आऊंगा। सो गाइस, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.